सो गाइज, आज के इस वीडियो बात करने जा रहे हैं कि आप भी बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हैं और 10वीं परीक्षा 2020 में दिए हो तो अभी अभी बिहार बोर्ड के द्वारा एक न्यूज आया है कि आप सभी का रिजल्ट कब आने वाला है, कैसे चेक कर सकते हैं, पूरी डिटेल के साथ इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। क्योंकि अभी अभी हिंदुस्तान न्यूज में यह खबर आया है बिहार बोर्ड के द्वारा, तो पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में देखेंगे, तो वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें। सो नमस्कार, मेरा नाम सोनू, आप देख रहे हो education by Gupta ji YouTube channel. Channel पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा ले ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ ही फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करें ताकि सब स्टूडेंट का यह जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों इस कमाल के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कब आप लोगों का रिजल्ट आने वाला है, कब नहीं आने वाला है, किस समय जारी होगा। B S E B Bihar board matric result 2020 आज-कल में नहीं अप्रैल में निकलेगा बिहार बोर्ड की 10वीं का रिजल्ट। ठीक है, तो यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कि आज-कल में नहीं अप्रैल में निकलेगा बिहार बोर्ड की 10वीं का रिजल्ट। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में और विस्तार से। तो यहाँ पे देखिए बताया गया है कि देखिए यहाँ पे पहले हम आपको बता देते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं फेक न्यूज है, ये न्यूज है। तो यहाँ पे देखिए अभी अभी जारी हुआ है, 28 तारीख है ना, यहाँ पे एक बज के इकतीस मिनट पर यह न्यूज जारी कर दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे चले जानते हैं विस्तार से। Bihar board matric result 2020 date Bihar विद्यालय परीक्षा समिति बी एस ई बी द्वारा इंटरमीडिएट का परीक्षा परिणाम घोषित किए जाने के बाद से विद्यार्थियों की निगाहें 10वीं के परिणाम पर टिक गई है। हालांकि पूरे देश में 14 अप्रैल तक के लॉकडाउन को देखते हुए बिहार बोर्ड की 10वीं के परीक्षा परिणाम अप्रैल के अंत से पहले आने की संभावना नहीं है। ठीक है, यहाँ पे बताया गया है कि अप्रैल के अंत से पहले आने की संभावना नहीं है। ठीक है, और भी यहाँ पे बताया गया आज कुछ साइट्स पर जब यह खबर आई, मतलब कि आज कुछ वेबसाइट पर जो खबर आई है बिहार बोर्ड से मैट्रिक की परीक्षा देने वाले छात्र के लिए रिजल्ट्स आज आएंगे, तो हिंदुस्तान ने बी एस ई बी के संपर्क किया और उन्हें न्यूज यह खबर पहुंचाए और साथ में बताएं कि पूरी यह खबर फैला दीजिए कि आज न्यूज़ नहीं आने वाला है। बहुत सारे आपको यूट्यूबर देखे हुए 28 तारीख का डेट दिए थे, तो वह न्यूज़ सही था, आज आने वाला था आप लोगों का रिजल्ट, लेकिन अभी अभी हिंदुस्तान के पेपर में यह न्यूज़ दिया गया है कि उन्होंने इन खबरों का सी सिरे इसे करने कर दिया है। कहा कि झूठ खबरें चलाई जा रही है। तो अभी अभी यहाँ पे देखिए हिंदुस्तान पे यह न्यूज़ दिया गया है कि आप लोगों का रिजल्ट आज जारी होने वाला था, लेकिन आज जारी नहीं होगा, ठीक है। तो हिंदुस्तान की खबरें में बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने जो अपना बताए और हिंदुस्तान ने अभी से अभी तुरंत लंच किया और सभी को यह जानकारी हम आपको एक वीडियो के माध्यम से बताते हैं। तो चलिए और भी जानते हैं। बिहार बोर्ड के सदस्य राजीव द्विवेदी ने हमें बताया, मैट्रिक की कॉपियों का भी मूल्यांकन पूरा नहीं हुआ है। मूल्यांकन का काम समाप्त होने के बाद टॉपर्स की कॉपियों और टॉपर्स का भौतिक सत्यापन होगा, उसके बाद परीक्षा के परिणाम निकालने जा निकले जाएंगे। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस के संक्रमण के कारण अभी कॉपियों के मूल्यांकन का काम ही बंद है, इसलिए जो भी न्यूज माध्यम रिजल्ट तुरंत आने की बात कर रहे हैं वे गलत है और उन पर विश्वास न करें। राजीव द्विवेदी ने कहा कि रिजल्ट निकलने से पहले इसके बारे में बोर्ड की तरफ से अधिकारी जानकारी दी जाएगी। दोस्तों आप लोग का जो रिजल्ट है जब जारी होगा तो आपको अधिकारी जानकारी दी जाएगी। तो जो जब आप लोगों का यह न्यूज़ निकलेगा अधिकारी जानकारी बाद तो हम आपको वीडियो के माध्यम से दे देंगे। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि बिहार बोर्ड की पल पल की खबरें मिलता रहे बिल्कुल फ्री। दोस्तों आप सभी का जो भी न्यूज़ आता है बिहार बोर्ड से संबंधित हम आपको वीडियो के माध्यम से बताते जाते हैं ताकि आपको सभी जानकारी प्राप्त रहे, पता चल सके और कब क्या होने वाला है पूरी जानकारी हम आपको बताते हैं। तो बहुत सारे छात्र है कहते हैं फेक न्यूज़ है, ये न्यूज़ है, फेक एक भी न्यूज़ है, जो जो जारी होता है न्यूज़ आपको हम वीडियो के माध्यम से बताते हैं, ठीक है। और भी यहाँ पे बताया गया कि दरअसल 10वीं की कॉपियों का मूल्यांकन कार्य जारी था, लेकिन देश में कोरोना वायरस के संक्रमण को के खतरे को देखते हुए 21 मार्च को इसे स्थगित कर दिया गया है। तय कार्यक्रम के मुताबिक कॉपियों का मूल्यांकन 25 मार्च तक खत्म किया जाना था और अप्रैल के पहले सप्ताह में रिजल्ट निकलने की संभावना थी। पिछले साल 6 अप्रैल को मैट्रिक के परिणाम आए थे। मतलब कि दोस्तों पिछले वर्ष 2019 में जो 10वीं का रिजल्ट था वह 6 अप्रैल को जारी कर दिया था। तो इस बार भी आने बा-, आने वाला था अप्रैल में ही प्रथम सप्ताह में, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से आप लोगों का रिजल्ट नहीं आया। और 12वीं का जो रिजल्ट जारी कर दिया था उनका कॉपियों का मूल्यांकन हो चुका था, इसलिए जारी कर दिया गया, ठीक है। और भी यहाँ पे बताया गया कि फिलहाल 31 मार्च तक मैट्रिक की कॉपियों का मूल्यांकन स्थगित है और देश भर में लॉकडाउन को देखते हुए स्थगन के 14 अप्रैल तक बढ़ने की संभावना है। स्थितियां अनुकूल रही और 14 अप्रैल के बाद कॉपियों का मूल्यांकन दोबारा शुरू हो गया तो अप्रैल के अंतिम सप्ताह में परिणाम आने की संभावना है। जो दोस्तों जो लॉकडाउन है वह 14 अप्रैल तक है, तो उसके बाद हो सकता है तो आप लोगों का कॉपी का मूल्यांकन होगा, उसके बाद अप्रैल के अंतिम सप्ताह में परिणाम आने की संभावना है, ठीक है। और भी यहाँ पे बता दें बिहार बोर्ड के मैट्रिक के परिणाम बी एस ई बी की आधिकारिक वेबसाइट नीचे हम लिंक दिए हैं, वहाँ से जाके आप तीनों यहाँ पे देखिए तीनों लिंक दिया है, प्रथम यह है, दूसरे यह है, तीसरे यह है। के अलावा आपके अपने अखबार हिंदुस्तान के भी यहाँ पे लिंक दिया है, तो आप हिंदुस्तान पे जाके वहाँ भी चेक कर सकते हैं रिजल्ट। वैसे तो हम नीचे लिंक दिए हैं, वहाँ से जाके भी आप चेक कर सकते हैं। जैसे ही बिहार बोर्ड 10वीं के नतीजे जारी होंगे, लाइव हिंदुस्तान फ़ौरन आपके मोबाइल पर मैट्रिक रिजल्ट का अलर्ट भेजेगा, लेकिन इसके लिए आपको नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन करना होगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए साफ साफ यहाँ पे देखिए बताया गया है रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ क्लिक करें, तो यहाँ पे आप क्लिक करके आप अपना अगर रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो जब आप लोगों का रिजल्ट जारी होगा तो आप लोगों का तुरंत खबर चल जाएगा और आप लोग जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो यही था आज के इस वीडियो में हम जानकारी दिए थे आपको। तो वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा शेयर करें, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा ले ताकि लेटेस्ट वीडियो बिहार बोर्ड की पल पल की खबरें आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री, ठीक है। तो फिर, फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। जय हिंद, आप सभी का दिन शुभ हो।